हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 10 फरवरी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 10 फरवरी 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि ऐसे ही डिटेल Current Affairs की वीडियो डेली मॉर्निंग में आती है इस चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के संस्थापक साइरस पूनावाला को कौन सा नागरिक सम्मान दिया जाएगा? तो इनको पद्म भूषण दिया जाएगा। भारत के पहले वनडे मैच में भारतीय टीम का कप्तान कौन था? तो अजीत वाडेकर थे। ठीक है, भारत ने पहला वनडे मैच खेला था 1974 में इंग्लैंड के खिलाफ, हालांकि भारत 4 विकेटों से हार गई थी। चलिए अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला question most important question, Uttarakhand के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? तो उत्तराखंड के नए ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों बनाए गए अक्षय कुमार। अक्षय कुमार उत्तराखंड के नए ब्रांड एम्बेसडर होंगे। अभी उत्तराखंड के जो सीएम है पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने दोस्तों अक्षय कुमार को उत्तराखंड राज्य का नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। ओके, अभी आप देख रहे हो इससे पहले भी ये नियुक्त किए गए थे कुछ ब्रांड एम्बेसडर, जैसे ऋषभ पंत जो क्रिकेटर हैं, जो कि दोस्तों उत्तराखंड के रुड़की से ही आते हैं, वहीं के हैं, तो इनको ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था। इसके अलावा भारतीय फील्ड हॉकी खिलाड़ी है वंदना कटारिया, महिला खिलाड़ी हैं, जिन्होंने ओलंपिक में इस बार हैट्रिक लगाई थी गोल की, ठीक है, हैट्रिक लगाई थी और हैट्रिक लगाने वाली ये पहली महिला बनी थी। तो इनको दोस्तों बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। ठीक है, तो देखिए होता क्या है कि अलग-अलग योजनाओं के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है। देखिए मैंने पहले भी आपको बताया था कि किसी को अगर ब्रांड एम्बेसडर बनाया जा रहा है तो कोई जरूरी नहीं है कि एक प्रोडक्ट का एक ही ब्रांड एम्बेसडर हो या एक राज्य का एक ही ब्रांड एम्बेसडर हो, कई ब्रांड एम्बेसडर हो सकते हैं। ठीक है, फिलहाल अक्षय कुमार उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर होंगे। ये 2017 में भी स्वच्छता अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए थे। क्लियर है बिल्कुल। चलिए अभी ब्रांड एम्बेसडर से एक और क्वेश्चन है, उसमें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि कौन-कौन से अभी हाल फिलहाल में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। फिलहाल यहाँ पर उत्तराखंड के बारे में बात कर लेते हैं। उत्तराखंड यहाँ पर आप मैप में देखोगे, ये रहा उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश से ही अलग हुआ था। ये 9 नवंबर को, 9 नवंबर को सन 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग हुआ और उत्तरांचल नाम से एक नया राज्य बना 13 जिलों को काट करके। लेकिन आगे चल करके 2007 में उत्तरांचल का नाम बदल करके उत्तराखंड कर दिया गया। याद रखेंगे आप। देहरादून इसकी विंटर कैपिटल है, गैरसैंण है इसकी summer capital. Pushkar Singh Dhami BJP party से सीएम, गवर्नर हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। संजय कुमार मिश्रा जी इसके मुख्य न्यायाधीश हैं उत्तराखंड हाईकोर्ट के। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी झीलें हैं।
जैसे भीमताल, नैनी झील और नैनीताल, सप्तऋषि कुंड, ठीक है, सात ताल, माता ताल, तो भीमताल, बहुत सारे ताल हैं। तो मैंने आपको बताया था कि आपको चंद्रताल, सूरजताल और भोजताल, ये तीन ताल को छोड़ करके बाकी जितने भी ताल आए तो आपको समझना है कि वो उत्तराखंड में ही है। चंद्रताल, सूरजताल ये हिमाचल प्रदेश में है और भोजताल है भोपाल यानी मध्य प्रदेश में। जिम कार्बेट नेशनल पार्क दोस्तों यहीं पर है। जिम कार्बेट नेशनल का पार्क का नया नाम बदला गया है। नया नाम है दोस्तों रामगंगा नेशनल पार्क। क्या नाम है? रामगंगा नेशनल पार्क। और पुराना नाम इसी का हेली नेशनल पार्क था, हेली नेशनल पार्क था। ये भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क है। राजाजी नेशनल पार्क भी यहीं पर है, नंदा देवी नेशनल पार्क भी यहीं पर है। माना नीति, लिपुलेख, ये तीन दर्रे हैं यहाँ पर। छपेली, छोलिया, हारुल प्रमुख लोक नृत्य हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति दोस्तों गौतम अडानी एक बार फिर से बन गए हैं। मुकेश अंबानी को उन्होंने एक बार फिर से पीछे कर दिया है। कुछ महीने पहले इन्होंने एक बार फिर से पीछे किया था, ठीक है, पहली बार, और अभी फिर से पीछे कर दिए हैं मुकेश अंबानी को। गौतम अडानी ये रहे और मुकेश अंबानी तो आप पहचानते ही हो। गौतम अडानी दोस्तों ये अडानी ग्रुप के चेयरमैन हैं और मुकेश अंबानी ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन हैं। तो फिलहाल ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स ने अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट जो जारी की है इसमें बताया है कि अडानी की कुल संपत्ति 88.5 बिलियन डॉलर पहुंच गई है और वहीं मुकेश अंबानी की टोटल जो वेल्थ है वो 87.9 बिलियन डॉलर पहुंच गई है। एक खुशी की बात है, देखिए प्राउड मोमेंट है, एशिया के, पूरे एशिया के टॉप टू जो सबसे अमीर व्यक्ति हैं वो भारत के हैं। तो ये आपको याद रखना है, मुकेश अंबानी और गौतम अडानी, ठीक है ना। गौतम अडानी जो है अडानी ग्रुप के संस्थापक हैं। चलिए फिलहाल अगला देखते हैं। नासा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को कब सेवानिवृत्त किया जाएगा? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, इसके रिटायरमेंट की घोषणा हो चुकी है कि कब इसको रिटायर करेगा नासा। इसको दोस्तों नासा 2031 में रिटायर करेगा। हालांकि अभी 8-9 साल हैं आराम से, ठीक है, लेकिन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है फाइनली ये रिटायर हो जाएगा। ये क्या है एक्चुअली में दोस्तों 1998 में एक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाया गया, यानी अंतरिक्ष में एक स्टेशन बनाया गया, कई देशों ने मिलकर के इसे बनाया, ठीक है, कई देश इसमें शामिल थे, लेकिन मोस्टली अभी आप देखोगे ना तो नासा का ही आधिपत्य है, और नासा का आधिपत्य मतलब अमेरिका का आधिपत्य, आधिपत्य मतलब डोमिनेंस, ठीक है ना। तो वैसे तो इसमें नासा के साथ साथ रसिया वगैरह भी शामिल था और भी देश शामिल थे, लेकिन फिलहाल नासा यानी अमेरिका का ज़्यादा यहाँ पर डोमिनेंस रहता है। तो नासा ने घोषणा भी की हुई है कि इसे 2031 तक रिटायर कर देगा, और इसने काफ़ी ज़्यादा काम भी किया अंतरिक्ष में रह कर के, बहुत सारे इसने परीक्षण किए, बहुत सारे चीज़ों की खोज की इसने, अंतरिक्ष के जो जो भी सवाल थे उसको सॉल्व किया।
इसके बाद ये क्या होगा 2021 के बाद क्या वहीं पर छोड़ दिया जाएगा? नहीं, इसे नीचे लाया जाएगा। इसे प्रशांत महासागर में एक जगह है पॉइंट निमो, पॉइंट निमो नाम की जगह पर इसको, इसको विस्फोट किया जाएगा या कहें डिस्ट्रॉय किया जाएगा। ठीक है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन दो दशकों से काम कर रहा है, उन्नीस सौ अट्ठानवे से, और अभी एक दशक लगभग में और काम करने वाला है। ये आठ किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से पृथ्वी की परिक्रमा लगातार ये कर रहा है। ओके, देखिए अंतरिक्ष स्टेशन जो है पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन के दिमाग की उपज थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में रूसी रॉकेट के, के द्वारा अंतरिक्ष में लॉन्च किया गया था, यानी रसिया का भी सहयोग था इसमें। नासा आया है, नासा के बारे में अगर बात करें, National Aeronautics and Space Administration इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी। अच्छा, उन्नीस सौ अट्ठावन में ही भारत डीआरडीओ स्थापित किया था, ये भी आप याद रखेंगे। वाशिंगटन डीसी इसका हेडक्वार्टर है। बिल नेल्सन इसके वर्तमान में एडमिनिस्ट्रेटर है। For the benefits of all नाम के मोटो से ये चलता है नासा, जो कि सरकारी एक गवर्नमेंटल स्पेस एजेंसी है अमेरिका की। अगला क्वेश्चन, हाल ही में मेडीबडी का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो मेडीबडी के नए ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों बनाए गए हैं अमिताभ बच्चन, बिग बी मेडीबडी के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। मेडीबडी जो कंपनी है दोस्तों, ये भारत की सबसे बड़े डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म्स में से एक है, जैसे फार्मेजी है, ठीक है ना, वैसे ही मेडीबडी वगैरह भी है। तो इसने अभी अमिताभ बच्चन को अपना ऑफिशियल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। हाल फिलहाल में कौन-कौन से नए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं? तो अभी बाटा इंडिया के बारे में मैंने आपको बताया था, दिशा पटानी को नियुक्त किया गया है। गुड डॉट के बारे में बताया था, गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा हैं। नीरज चोपड़ा दोस्तों टाटा एआईए के भी हैं, टाटा एआईए इंश्योरेंस के भी है brand ambassador. Renew boy, renew boy के ब्रांड एम्बेसडर राजकुमार राव बनाए गए हैं। राजकुमार राव जो हैं ये टीचमिंट के भी हैं, टीचमिंट के हैं, कैसीफाई के भी हैं। इसके अलावा ये सिस्का एलईडी के भी हैं, सिस्का एलईडी के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है। जैकब क्रिक्स की ब्रांड एम्बेसडर है मिताली राज, जो कि वनडे और वनडे और टेस्ट मैचों में महिला कप्तान है भारत की क्रिकेटर की। बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांड एम्बेसडर शेफाली वर्मा बनाई गई हैं, ये भी महिला क्रिकेटर हैं भारत की। क्लियर बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन, कर्मचारी चयन आयोग यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एसएससी के नए अध्यक्ष दोस्तों बन गए हैं एस किशोर। एस किशोर जी, इसको भी ट्रांसलेट होना चाहिए था। चलिए, एस किशोर जो हैं ये नए ब्रांड एम्बेसडर होंगे एसएससी के, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के। यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं। ये पश्चिम बंगाल कैडर से आईएएस ऑफिसर हैं 1989 बैच से।
अभी वर्तमान बात किया जाए तो ये वाणिज्य विभाग में, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में विशेष सचिव के पद पर कार्यरत हैं। ये एससी के पूर्व जो वर्तमान में अभी तक अध्यक्ष थे ब्रजराज शर्मा, इनकी जगह लेंगे। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की स्थापना 1975 में हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। आप लोग इसके बहुत सारे एग्जाम्स देते हो, जैसे कि जैसे आप सी एच एस एल देते हो, सी एच एस एल देते हो, सी जी एल देते हो, ठीक है ना, सी पी ओ एस आई देते हो आप, इसके अलावा एम टी एस का एग्जाम देते हो आप एस एस सी के थ्रू ही, ठीक है। एस एस सी बहुत सारे एग्जाम्स कंडक्ट कराती है। ओके, चलिए, तो एस एस सी जो है ये स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, यानी स्टाफ के सिलेक्शन के लिए एक आयोग है। अगला, हाल ही में किस राज्य में कंचोथ पर्व मनाया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों जम्मू कश्मीर में कंचोथ पर्व मनाया गया। कंचोथ पर्व जो है बेसिकली ये महिलाएं जो विवाहित महिलाएं हैं ये अपने पति की याद में मनाती हैं, पति की लंबी उम्र की कामना करने के लिए ये दिवस मनाती हैं, ये उत्सव मनाती हैं, एक प्रकार से कहें कंचोथ पर्व मनाती हैं। ये बेसिकली माघ महीने के शुक्ल पक्ष के दौरान आता है, आमतौर पर जनवरी या फरवरी महीने में पड़ता है, फरवरी अभी भी चल रहा है। तो मुख्य रूप से जो नाग अनुयायी हैं उनके द्वारा ये मनाया जाता है कंचोथ पर्व। हाल फिलहाल में कौन-कौन से महोत्सव मनाए गए, कहां-कहां पर मनाए गए, इसका भी रिवीजन करिए। जैसे तोरग्या महोत्सव मनाया गया अरुणाचल प्रदेश में, गस्टर महोत्सव मनाया गया लद्दाख में, हैदराबाद साहित्य महोत्सव मनाया गया हैदराबाद में, और कचाई लेमन महोत्सव मनाया गया मणिपुर में। ओके, तो अच्छा, ये सारी डिटेल्स दोस्तों ये ई बुक में दी जाती है, आपको ई बुक में दी जाती है, तो आप ई बुक ले सकते हो। ओके, और क्विज वगैरह में भी आपको डिटेल्स दिया जाता है, तो आप क्विज से भी सॉल्व कर सकते हो। अगला, जम्मू कश्मीर के बारे में बात करेंगे। श्रीनगर यहाँ की राजधानी है, मनोज सिन्हा यहाँ के उपराज्यपाल हैं, पंकज मित्तल चीफ जस्टिस हैं, ठीक है। डल झील, बुलल झील, बुलर झील है यहाँ पर। ये रहा आपको जम्मू कश्मीर दिख रहा है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोस्तों पाँच अगस्त, पाँच अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 हटने के बाद से ये यूनियन टेरिटरी बनाए जाने की घोषणा हुई थी। ओके, जोजिला और बर्निहाल दर्रा यहाँ पर है। अच्छा, अभी कल की वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था? कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट, भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट बताया था मैंने, ठीक है ना, स्वतंत्रता रिपोर्ट बताया था। इसमें बताया था जम्मू कश्मीर है टॉप पर, जम्मू एंड कश्मीर है टॉप पर। ओके, चलिए आगे देखते हैं। हाल ही में अहमदाबाद की आईपीएल टीम का नया नाम क्या रखा गया? तो अहमदाबाद की जो आईपीएल टीम थी दोस्तों, इसका नाम रखा गया है गुजरात टाइटंस। क्या? गुजरात टाइटंस रखा गया है। देखिए आईपीएल में अहमदाबाद और लखनऊ दो नई टीमें शामिल हुई हैं। इसमें अहमदाबाद की जो नई टीम है उसका नाम गुजरात टाइटंस रख दिया गया है। कप्तान कौन बनाए गए हैं? हार्दिक पांड्या। और कोच कौन बनाए गए हैं? कोच बनाए गए हैं दोस्तों आशीष नेहरा।
आशीष नेहरा को कोच बनाया गया है, ठीक है ना, गुजरात टाइटंस का। सीवीसी कैपिटल ग्रुप ने 5625 करोड़ में इस टीम को खरीदा था। दो नई टीमें शामिल हुई हैं, अहमदाबाद और लखनऊ की। इस बार 10 टीमें खेलेंगी आईपीएल में। अब से 10-10 टीमें खेला करेंगी आईपीएल में। इस बार आईपीएल का कौन सा संस्करण होने जा रहा है? आईपीएल का 15वां संस्करण होने जा रहा है। और टाटा ने टाटा ने दोस्तों वीवो से स्पॉन्सरशिप भी, टाइटल स्पॉन्सरशिप भी छीन ली है। तो अब हम लोग क्या कहेंगे? टाटा आईपीएल कहेंगे, ठीक है ना। अच्छा, लखनऊ की टीम जो आई है उसका क्या नाम है? उसका नाम रखा गया है लखनऊ सुपर जायंट्स। इसमें कप्तान लोकेश राहुल है। ओके, अच्छा, ई बुक आ चुकी है दोस्तों जनवरी की, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी ले सकते हैं और हिंदी वाले स्टूडेंट भी इसे ले सकते हैं। सिर्फ पंद्रह रुपए में चैप्टर बाय चैप्टर डिटेल्स के साथ यहाँ पर दिया गया है, ई बुक है। और इस ई बुक की तोड़ के मुकाबले किसी की भी ई बुक नहीं होती है इस रेट में और इतनी ज़्यादा डिटेल कंटेंट के साथ, इतनी ज़्यादा क्वालिटी कंटेंट के साथ। आप कहीं से भी कोई सी भी ई बुक लेकर के देख सकते हो। मैं आपको इसीलिए हमेशा कहता हूं कि आप पहले कोई एक ई बुक लो, उसके बाद ही आप बाकी महीनों के परचेज करो। पिछले तीन सालों की ई बुक वहां पर अवेलेबल है, आप एमजेटी ऐप पर जाकर के देख सकते हैं इसे, ठीक है। इस ई बुक के मुकाबले का कोई ई बुक नहीं है। बजट वगैरह बहुत ही शानदार तरीके से इस बार इसमें दिया गया है, तो आप जा करके देख सकते हैं। अब इमेजेस भी ऐड की जाती हैं तो और इंटरेस्टिंग हो जाता है पढ़ने में। एंड में आपको डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट भी दिया जाता है। ये आप यूपीआई के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हो, एमजेटी ऐप के माध्यम से भी आप ले सकते हो। यूपीआई बोले तो जैसे गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह का बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है, नहीं पेमेंट कर पाते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे कर देते हैं, तो उनको भी व्हाट्सएप के थ्रू ई बुक भेज दी जाती है। तो आप ये मेथड भी ट्राई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का नंबर दिया गया है। आगे देखते हैं, हाल ही में किस राज्य ने स्वच्छ ऊर्जा तकनीकी विकसित करने के लिए सोशल अल्फा के साथ समझौता किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों केरल ने सोशल अल्फा के साथ समझौता किया है स्वच्छ ऊर्जा तकनीकी विकसित करने के लिए। केरल राज्य सरकार की ये डील है, हुई है सोशल अल्फा के साथ। इसके साथ ये clean energy international incubation centre के साथ ये समझौता करेगा, जो कि सोशल अल्फा की ही एनर्जी लैब के ही तहत आता है, उसी की एक यूनिट है। केरल सरकार जो है ये Kerala development and innovation strategy council और ऊर्जा प्रबंधन केंद्र यानी एनर्जी मैनेजमेंट सेंटर के माध्यम से इस समझौते पर हस्ताक्षर करेगी। तो रीजन यही होगा कि केरल में स्वच्छ ऊर्जा की तकनीकी विकसित की जा सके। क्लियर है? केरल आया है, केरल के बारे में देख लो आप। यहाँ पर देखोगे ये रहा मैप में केरल। देखिए मैप में कहाँ पर पोजीशन है ये जानना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तिरुवनंतपुरम यहाँ की राजधानी है। पिनरई विजयन सीपीआईएम पार्टी से यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही one one school one school वन आईएएस योजना शुरू की थी, ठीक है ना। एस मणिकुमार यहाँ के चीफ जस्टिस हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन, वित्तीय वर्ष 2020-21 में पीएम केयर्स फंड का कोष कितना गुना बढ़ गया? तो दोस्तों पीएम केयर्स फंड, इसके बारे में आपने जरूर सुना होगा, आप में से बहुत सारे लोगों ने डोनेट भी किया होगा इसमें। 2020-21 के फाइनेंशियल ईयर में ये फंड कोष जो है बढ़ करके हो गया है तीन गुना, तीन गुना हो गया है, थ्री टाइम्स हो गया है पीएम केयर्स फंड। आपको याद होगा कोरोना के टाइम पर जब शुरू में कोरोना आया था दोस्तों 2020 में, तब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने पीएम केयर्स की घोषणा की थी और इसमें लोगों से अपील की थी कि लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और इसमें डोनेट करें, ठीक है, देश के, देश के हित के लिए डोनेट करें, जिससे देश वैक्सीनेशन और कोरोना से महामारी से लड़ने में मजबूत हो सके, ठीक है। चलिए वैक्सीन वगैरह खरीद सके। तो इसमें यह भी बताया गया है, अभी जो लेटेस्ट ऑडिट स्टेटमेंट आया है इसमें यह बताया गया है कि दस हजार नौ सौ नब्बे दशमलव एक सात करोड़ रुपए तो कोष बढ़ करके हो गया है, फंड बढ़ करके हो गया है। इसमें से सरकार ने अभी तीन हजार नौ सौ छिहत्तर दशमलव एक सात करोड़ रुपए ही खर्च किए हैं, जबकि सात हजार तेरह करोड़ तेरह दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए अभी भी यहाँ पर बाकी है। कब तक? 31 मार्च 2021 तक। ध्यान रखिएगा ये 31 मार्च 2021 तक की ऑडिट रिपोर्ट है, ठीक है ना। अभी हम लोग 2022 में चल रहे हैं। इसके बाद इसमें यह भी बताया गया है कि सबसे ज्यादा जो खर्च हुआ है वो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को खरीदने में हुआ है। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की छह दशमलव छह करोड़ डोज खरीदी गई है, तेरह सौ बानबे दशमलव आठ दो करोड़ रुपए इस पर खर्च की गई है। पीएम केयर फंड की स्थापना 27 मार्च 2020 को हुई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में कर्नाटक ने ग्रामीण महिलाओं को उद्यमी बनाने के लिए किससे समझौता किया? कर्नाटक ने दोस्तों ग्रामीण महिलाओं को एंटरप्रेन्योरशिप का पाठ पढ़ाने के लिए अमेजन इंडिया के साथ समझौता किया है। अमेजन इंडिया का कहना है कि ये गांव-गांव में जो विमेन्स हैं उनको एंटरप्रेन्योर बनाएगी और एंटरप्रेन्योरशिप के प्रति उनको जागरूक करेगी। इसके लिए कर्नाटक राज्य ग्रामीण आजीविका संवर्धन सोसाइटी है एक, यानी K S R L P S है एक, उसके साथ मिलकर के अमेजन जो है वो संजीवनी K S R R L P S योजना लॉन्च करेगी और इसी के साथ वो ट्रेनिंग भी देगी। ट्रेनिंग देने के लिए अमेजन की एक पहले से ही योजना चला रही है, जैसे सहेली कार्यक्रम जिसे कहते हैं। तो सहेली कार्यक्रम के तहत उनको ट्रेन भी करेगी, साथ ही साथ उनको ये बताएगी कैसे वो नए नए छोटे मोटे हाथ से बने प्रोडक्ट या फिर अपने घरेलू प्रोडक्ट को बना करके वो मार्केट में ला सकती हैं, वो भी ऑनलाइन, ठीक है, अमेजन के थ्रू। तो ये समझौता किया गया है अमेजन और कर्नाटक सरकार के बीच। कर्नाटक में हिजाब विवाद भी चल रहा है दोस्तों, इस पर मैं कल क्वेश्चन ले लूंगा। वैसे तो कल मैंने आपको वीडियो बना करके इस पर दी हुई थी, तो कल एक क्वेश्चन इस पर ले लूंगा और यहाँ करंट अफेयर में भी इसको थोड़ा सा ब्रीफली समझा दूंगा। चलिए तो बस दोस्तों ये तो थे आज के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो आए होंगे पसंद और आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, नहीं किए हो तो लाइक अब कर दो।
प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत किस स्थान पर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। अगला, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के पूर्व निदेशक एस सोमनाथ वर्तमान में किस संस्था के चेयरमैन हैं? दोनों क्वेश्चन इजी है, इंपॉर्टेंट है, आप बता सकते हैं। इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप एमजेटी ऐप पर जाइए, पीडीएफ भी आपको मिलेगी। इसके अलावा आपको क्विज भी मिलेगी यहाँ पर, तो क्विज भी सॉल्व कीजिए, पीडीएफ भी सॉल्व कीजिए और ई बुक्स आप यहाँ से ले सकते हैं। बेस्ट ई बुक सेक्शन में जाकर के आप ई बुक ले सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आए तो यहाँ पर नंबर दिया गया है, आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। याद रखिएगा, ओनली व्हाट्सएप के थ्रू आप संपर्क कर सकते हैं। क्लियर है? हमारे वीडियो कोर्सेज भी हैं, आप वीडियो कोर्सेज को भी ले सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।